Hello friends, welcome to WsCube Tech. मैं वीरेंद्र। कंटेंट राइटर्स जो होते हैं वो अपने करियर में कौन-कौन सी mistakes करते हैं और अपने कंटेंट राइटिंग में जो स्किल्स है उसमें कौन-कौन सी mistakes करते हैं। तो इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि टॉप टेन content राइटिंग में कौन सी mistakes होती है और टॉप सेवन अपने करियर में कौन-कौन सी mistakes होती है। तो पहले हम स्टार्ट करेंगे content राइटिंग के अंदर आप कौन-कौन सी mistakes करते हैं जो आपको अवॉइड करनी चाहिए हमेशा। नॉट डबल चेकिंग एवरीथिंग. आप जब भी कंटेंट लिखते हैं, चाहे आर्टिकल लिखा हो, चाहे आपने कोई केस स्टडी लिखी हो, चाहे वेब पेज का कंटेंट लिखा हो, हमेशा आपको कंटेंट लिखने के बाद चेक करना चाहिए, डबल चेक करना चाहिए कि आपने कोई mistakes नहीं रख दी हो। क्योंकि बहुत बार अपन सोचते हैं जब लिखते लिखते अपने माइंड में दो तीन तरह के सेंटेंस आते हैं, इस तरह टाइप का सेंटेंस मैं लिख दूँ, लेकिन बहुत बार उसमें मिक्सअप हो जाता है और सेंटेंस में या फिर डबल वर्ड्स यूज होते हैं या फिर कोई जो ग्रामेटिकल मिस्टेक हो जाती है, तो आपको डबल चेक करेंगे तो वहाँ पे जो एरर्स वगैरह हैं वो आपको फाइंड करके उसको अवॉइड कर सकते हैं। तो आपको हमेशा ये चीज़ करनी चाहिए, डबल चेक हमेशा करना चाहिए हर कंटेंट, पीस ऑफ कंटेंट, चाहे सोशल मीडिया के लिए आप तीन लाइन भी कंटेंट दे रहे हैं वहाँ पे भी आपको डबल चेक करना चाहिए। Then taking images from Google. Second mistake content में आप ये करते हैं कि गूगल में गूगल सर्च रिजल्ट में जाके आप डायरेक्टली इमेजेस वहाँ से पिक कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपने टू थाउजेंड वर्ड का ही कोई आर्टिकल लिखा और वहाँ पे आपको लगा कि मुझे इमेजेस यूज़ करनी है और इमेजेस यूज़ करनी भी चाहिए क्योंकि आपको कंटेंट को थोड़ा इंगेजिंग बनाना और रीडेबिलिटी इंप्रूव करनी है, तो वहाँ पे उसको रिलेवेंट इमेजेस आपको चाहिए थी जिस टॉपिक से रिलेटेड आपने गूगल पे सर्च किया और इमेजेस में गए आप वहाँ पे और वहाँ से जो आपको इमेजेस अच्छी लगी वहाँ से आपने डाउनलोड की और अपने डॉक्यूमेंट में यूज़ कर ली और वो इमेज वेबसाइट पे पब्लिश भी हो गई। तो यहाँ पे मिस्टेक ये हो जाती है कि गूगल सर्च में जो इमेजेस आप देखते हैं वो mix of mix of copyrighted images और फ्री इमेजेस होती है। तो वहाँ पे दिखाता नहीं आपको कि ये फ्री इमेज है, ये और ये कॉपीराइट और लाइसेंस वाली इमेज है। तो वहाँ पे आपको ये पता नहीं चलता, तो आप वहाँ से इमेज लेना सही नहीं है, क्योंकि आपने अगर कॉपीराइट वाली इमेज यूज़ कर ली, वेबसाइट पे शो हो गई और जिसका कॉपीराइट था उसने क्लेम कर लिया, तो आप लीगल इश्यूज में फंस सकते हैं। ऐसा एग्जांपल मैंने अपनी रियल लाइफ में भी देखा हुआ है, अपनी स्टार्टिंग में करियर में मुझे भी ये चीज़ पता नहीं थी, तो ये मिस्टेक मैंने की है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत बेकार होते हैं। आपको हमेशा ये चीज़ अवॉइड करनी चाहिए। कुछ फ्री वेबसाइट्स होती हैं इमेजेस के लिए, वहाँ से आप डायरेक्टली सर्च करके अपनी रिलेवेंट इमेज पता कर सकते हैं और अपनी कंटेंट में यूज़ कर सकते हैं। Then third mistake, poor SEO. मतलब आपको या तो एसईओ सही से नहीं करते हैं, पुअर एसईओ करते हैं या फिर एसईओ करते नहीं है, तो ये दोनों mistakes हैं। एसईओ नहीं करेंगे तो आपका कंटेंट रैंक नहीं करेगा, एंड दूसरा अगर गलत तरीके से एसईओ करता है, आपको ऐसे पता नहीं है कि एसईओ करना कैसे है, कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस होती है वो आपको पता नहीं है, तो आप समझ लीजिए कि कीवर्ड आपको दे दिए, पाँच कीवर्ड यूज़ करने हैं कोई थाउजेंड वर्ड के आर्टिकल में, तो आपने फर्स्ट टू थ्री पैराग्राफ्स में ही पाँच छः कीवर्ड यूज़ कर लिए, फिर वापस उनको पाँच छः कीवर्ड को पाँच छः बार यूज़ कर लिया, तो ये कीवर्ड स्टफिंग हो जाती है। तो ये नेगेटिव एसईओ का काम करती है, मतलब आप कंटेंट रैंक करने के बजाय उल्टा गूगल को आप कुछ पेनल्टीज के लिए उसको आ, सिग्नल दे रहे होते हैं। तो ये दोनों चीज़ें आपको हमेशा अवॉइड करनी होती है, आपको थोड़ा कुछ स्किल्स आपको इंप्रूव करनी चाहिए इसके लिए। Then not conducting thorough research, मतलब आप जब कंटेंट लिखना शुरू करते हैं तो उस टॉपिक के बारे में थोड़ी रिसर्च नहीं करते हैं। कोई भी फील्ड में आप काफ़ी टाइम से काम कर रहे होंगे, लेकिन हर टॉपिक पे थोड़ी आपको रिसर्च करनी चाहिए, क्योंकि उस, उससे रिलेटेड आपको कुछ डेटा, स्टैट्स, फैक्ट्स वगैरह इंक्लूड करने को अच्छे से मिल जाते हैं और कंटेंट को आप और अच्छे से इंसाइटफुल बना पाते हैं। Then obvious advertising. Obvious advertising का मतलब है कि आप डायरेक्टली बस कंटेंट में बस अपने जो भी बिजनेस बिजनेस के लिए भी लिख रहे हैं उसको डायरेक्टली प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि सामने वाले को पता चल रहा है सामने सा, सामने से कि ये कुछ सेल्स करने की कोशिश हो रही है वहाँ पर। और इस ये अपना यूज़र बिहेवियर होता है सबका कि वो कोई किसी को आप कुछ सेल करने की कोशिश करते हैं ना, तो उनको जब पता चलता है कि सेल करने की कोशिश हो रही है, मेरे एड्रेस से सेल करने की कोशिश कर रहा है और मेरे कोई बेनिफिट्स वगैरह या फिर जो भी चैलेंजेस वगैरह उनका एड्रेस से कोई मतलब नहीं है, तो वहाँ से प्रीफर करना, बाई करना या फिर परचेज करना प्रीफर नहीं करते लोग। जैसे आपने यूट्यूब एड्स देखे होंगे, तो आपको पता होता है कि यूट्यूब एड्स ज़बरदस्ती आपको दिखाए जा रहे हैं, आपका मन नहीं उस ऐड को देखने, तो आप वेट करते हैं कि कब पाँच सेकंड खत्म हुआ इसके ऐड पर क्लिक करूँ मैं। तो ये चीज़ यहाँ पे होती है, ऑब्वियस एडवर्टाइजिंग करते हैं तो आपके कंटेंट को लोग नहीं पढ़ते हैं। Then pointless length. Pointless length का मतलब यह है कि आप समझ लीजिए कोई आर्टिकल था या कोई वेब पेज था, उसको थाउजेंड वर्ड में या टू थाउजेंड वर्ड में कवर कर सकते थे और जो आपके सारे पॉइंट्स थे वो इन डेप्थ कवर हो सकते थे। लेकिन आपको ये सोच, आपने ये सोचा हमेशा कि कॉम्प्रिहेंसिव कंटेंट यूज़ करने का आपको हमेशा एक टिप मिली है कि हमेशा कंटेंट कॉम्प्रिहेंसिव होनी चाहिए। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब ये नहीं है कि हमेशा आपको थ्री थाउजेंड वर्ड लिखने हैं या फिर टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड वर्ड्स लिखने हैं। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब ये है कि इन डेप्थ कंटेंट होना चाहिए, मतलब आप जो टॉपिक है उस पर सारे जो पॉइंट्स है वो कवर हो जाए। अगर वो थाउजेंड वर्ड्स में कवर हो जाते हैं तो thousand thousand words are enough. लेकिन ज़बरदस्ती अब जब आपको थाउजेंड वर्ड का आर्टिकल आपको सारे पॉइंट्स कवर हो रहे हैं, लेकिन ज़बरदस्ती आपको टू थाउजेंड वर्ड लिखने पड़ रहे हैं, तो आप बहुत बार करेंगे कि रिपीटेटिव कंटेंट हो जाता है या फिर कुछ अननेसेसरी कंटेंट का पार्ट है वो इंक्लूड कर लेते हैं, तो फिर वो कंटेंट उस इफेक्टिव नहीं रहता और बोरिंग सा बन जाता है। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। Then not checking plagiarism. Plagiarism का इंपॉर्टेंस आपको पता ही होगा कि इसके कितने बड़े कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं कि आप किसी का कंटेंट चोरी कर कर अपने अपने कंटेंट में यूज़ कर रहे हैं विदाउट कोई क्रेडिट दिए हुए। तो इस ये भी एक कॉपीराइट वाला पार्ट है, इससे भी आपको बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। इसलिए भी आप ये हमेशा आपको कंटेंट को डबल चेक करना चाहिए। जब आप पब्लिश करो उससे पहले प्लेजरिज्म टूल्स वगैरह होते हैं उनको यूज़ कर कर हंड्रेड परसेंट जब यूनिक हो तभी उसको पब्लिश करना चाहिए। ये मिस्टेक बहुत सारे कंटेंट राइटर करते हैं कि उनको लगता है कि मैंने कंटेंट यूनिक ही लिखा है, मैंने कहीं से विदाउट कोई वेबसाइट को रेफर करके लिखा है तो यूनिक ही होगा, लेकिन मिस्टेक होती है बहुत बार। अब अनइंटेंशनली भी मैच हो जाता है कंटेंट, क्योंकि बहुत सारी वेबसाइट पर रेगुलर इतना सारा कंटेंट जा रहा है कि कुछ लाइन्स वगैरह वर्ड्स वगैरह मैच कर जाते हैं अनइंटेंशनली भी, तो आपको चेक करना चाहिए। देन नो कंसिस्टेंसी, मतलब कंटेंट में कंसिस्टेंसी नहीं है आपके, समझ लीजिए कहीं भी आप ब्रिटिश इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं, कहीं भी अमेरिकन इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं, आपने जो पिछली ब्लॉग पोस्ट लिखी थी उसकी लेंथ कुछ अलग थी, या फिर उसमें जो आपने स्ट्रक्चर वगैरह यूज़ किए थे उसमें वो अलग था, और नेक्स्ट जो ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हैं उसका अलग है, या फिर विद इन एक कोई आर्टिकल या वेब पेज है उसके अंदर ही आपकी अलग अलग तरह की टोन, कभी कहीं पे कैजुअल टोन यूज़ कर रहे हैं, कहीं प्रोफेशनल टोन यूज़ कर रहे हैं, तो ये चीज़ भी आपको अवॉइड करनी है, कंसिस्टेंट होना चाहिए हर चीज़। देन स्ट्रक्चर को आप अवॉइड करते हैं।
स्ट्रक्चर का मतलब है कि आपको हेडिंग्स यूज़ करनी चाहिए, सब हेडिंग्स यूज़ करनी चाहिए, H two, H three, H four वगैरह ये जो होती है हेडिंग्स वगैरह, वो आपको प्रॉपरली यूज़ करनी चाहिए अपने कंटेंट के अंदर। इसके अलावा आपको बुलेट पॉइंट्स, नंबर लिस्ट, ये सब चीज़ें यूज़ करनी चाहिए, इसलिए जिससे कि आपका कंटेंट प्रॉपरली स्ट्रक्चर हो जाता है और जो सामने यूज़र पढ़ रहा है उसको ईजी ईजीली वो कंज्यूम कर सकता है उसको और अच्छे से रीड कर सकता है। Then ignoring call to action. आप जो भी कंटेंट लिख रहे हैं उसका एक मोटिव होता है हमेशा, कि पर्पस होता है कि किस पर्पज से लिख रहे हैं। एक ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हैं तो आप उस अपनी सर्विसेज के अराउंड ही कुछ लिख रहे हैं या फिर कुछ दूसरे, फॉर एग्जांपल आप अफिलिएट मार्केटिंग की भी बात करें तो वहाँ पे भी आपका एक मोटिव है। आप अपनी कोई वेबसाइट पे लिख रहे हैं तो भी आपका मोटिव है, तो आपको कॉल टू एक्शन यूज़ करने हैं। फॉर एग्जांपल आपकी जो सर्विसेज हैं उस सर्विस की लिंक्स आपको यूज़ करनी है उसके बीच में इंटरलिंकिंग के लिए, और जब कंक्लूड करें तो वहाँ पर भी आप अपने कॉल टू एक्शन यूज़ करें, वो भी प्रॉपरली विदाउट एनी ऐसा दिखाने की ऑब्वियस एडवर्टाइजिंग हो रही है। देन आप कुछ ऐसी टॉप मिस्टेक्स जो आप अपने विदाउट थ्रू आउट द अपने करियर में करते हैं और काफ़ी कंटेंट राइटर्स इनमें से कुछ मिस्टेक्स करते हैं, और आप जब फॉर एग्जांपल आप शुरू कर रहे हैं कंटेंट राइटिंग में अपना करियर, तो ये चीज़ें पहले से ध्यान रख लें कि आपको ये चीज़ें नहीं करनी है। First, your niche is too broad, मतलब आपको जब कोई पूछता है कि आप कौन से फील्ड के कंटेंट राइटर है, तो आप बोलते हैं मैं किसी भी फील्ड में कर सकता हूँ, कोई भी टाइप का कंटेंट दे दो मैं करके दे दूंगा आपको। तो ऐसे कंटेंट राइटर को कोई नहीं पूछता। इसका रीज़न ये है कि जो भी चाहता है, चाहे आप कोई जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे फ्रीलांस राइटिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो जो कंपनीज वगैरह होती है या फ्रीलांस प्रोजेक्ट के लिए जो प्रोवाइड करा रहे होते हैं, तो वो ऐसे कंटेंट राइटर को ढूंढते हैं जो उनकी इंडस्ट्री या उनकी जो बिजनेस है उससे रिलेटेड उस कंटेंट में एक्सपर्टीज होल्ड करता हो। फॉर एग्जांपल एक digital marketing company content writer hire कर रही है, तो वो चाहती है कि जिस, थोड़ा जो डिजिटल मार्केटिंग में एक्सपर्टीज होल्ड करता हो उस पर्सन उस पर्सन को वो कंटेंट लिखने के लिए हायर कर रहे हैं, रादर देन कि जो बोल दे कि मुझे बस एजुकेशन में लिखने का है या फिर मैं किसी भी तरह का कंटेंट लिख लेता हूँ। तो बेटर है कि आप कुछ स्पेसिफिक नीश डिसाइड करें, जरूरी नहीं कि एक पे स्टिक करें, बट थ्री टू फोर डिसाइड कर सकते हैं अपने। फॉर एग्जांपल टेक्निकल कर लिया, टेक्निकल राइटिंग कर सकता हूँ मैं, डिजिटल मार्केटिंग कर सकता हूँ, ट्रैवल एंड एजुकेशन कर सकता हूँ। बट आप बोल दें कि मैं दस तरह के नीश ऑटोमोबाइल भी कर सकता हूँ और बाकी जो नीश होते हैं उनमें भी कर सकता हूँ, तो फिर आपकी डिमांड होती नहीं रहती और जो क्लाइंट्स होते हैं वो आपको प्रीफर कम करते हैं। Then don't have time to learn new skills. आप ये सोचते हैं कि मुझे कंटेंट राइटिंग में अपना करियर बनाना हो, इसमें मुझे कंटेंट राइटिंग की स्किल ही चाहिए, बट इसके साथ आपको कुछ दूसरी स्किल भी सीखनी चाहिए जो आपको कंटेंट राइटिंग की फील्ड में ही हेल्प करेगी। फॉर एग्जांपल अगर आप एसईओ सीख लेते हैं थोड़ा बेसिक सा, आपको इन डेप्थ पूरा एसईओ एक्सपर्ट बनने की जरूरत नहीं है। आप समझ लीजिए for example on page SEO practices जो होती हैं वो सीख ले अच्छे से, तो आप अपने कंटेंट को अच्छे से ऑप्टिमाइज करना सीख जाएंगे। और आप अपने कंटेंट को जब बताएंगे अपने क्लाइंट्स को कि मेरा कंटेंट लिखा हुआ फर्स्ट पेज पे रैंक करता है, तो आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ती है और ऑथेंटिक कंटेंट साउंड होता है आपका। दूसरा, सोशल मीडिया मार्केटिंग अगर आप सीख लेते हैं थोड़ी बेसिक सी कि सोशल मीडिया पे कैसा कंटेंट वर्क वगैरह करता है, तो आप उस हिसाब से कंटेंट को अपना इंप्रूव कर सकते हैं। तो इस तरह से आप कुछ स्किल्स सीख सकते हैं एडिशनल।
Then only taking ghost writing assignments. Ghost writing मतलब एक ऐसा कंटेंट जिसका आपको क्रेडिट नहीं मिलता। फॉर एग्जाम्पल आप किसी फ्रीलांस प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हैं और आपका कंटेंट एक कोई जिस जो क्लाइंट है आपका उसके नाम से पब्लिश हो रहा है, रेगुलरली आपको पे मिल रहा है, उसके लिए पे कर रहा है वो, बट हमेशा आपको ऐसे असाइनमेंट्स ही नहीं लेना है, ऐसे प्रोजेक्ट्स ही नहीं लेना है जिन पे आपको क्रेडिट नहीं मिलता, क्योंकि फिर आप जब किसी अपना पोर्टफोलियो बिल्ड कैसे करेंगे, अपना पोर्टफोलियो भी आपको बिल्ड करने का थोड़ा ध्यान रखना है। तो कुछ आपको ट्राई करना बीच बीच में कि मेरे नाम से भी कुछ पब्लिश हो कंटेंट या कुछ आर्टिकल्स वगैरह, ताकि जब आपको कोई नेक्स्ट क्लाइंट्स को प्रपोजल वगैरह देना हो तो आप अपने लिंक शेयर कर सकते हैं। और ड्राइव वगैरह में जब गूगल डॉक्स या फिर एम एस वर्ड की फाइल्स वगैरह शेयर करते हैं तो उससे पता नहीं चलता कि डॉक्यूमेंट या जो कंटेंट है वो आपका ही या फिर किसी और ने लिखा। जब लिंक्स देते हैं आपका नाम वहाँ पर शो होता है तो उससे ट्रस्ट बिल्ड जाता है कि ये कंटेंट आपने ही लिखा है। Then missing deadlines. Deadline चाहे आप बिलीव फुल टाइम कहीं जॉब कर रहे हो किसी कंपनी में या फिर फ्रीलांस प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो, ये हमेशा कभी भी मिस नहीं होनी चाहिए। इससे ये मिस हो जाती है आपसे तो जो ट्रस्ट है आपके ऊपर, चाहे क्लाइंट का हो चाहे आपकी कंपनी में जो आपकी मार्केटिंग हेड है या फिर कंटेंट की टीम की हेड है, तो वहाँ पर ट्रस्ट कम हो जाता है आपसे। आपको उनको लगता है कि ये हमेशा डेडलाइन मिस करेगा। और कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि जो काफ़ी क्रूशियल होते हैं और जिनसे आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिल सकता है, वो प्रोजेक्ट्स आपको नहीं देता क्योंकि आप, आप पे ट्रस्ट नहीं कि आप टाइम पर दे देंगे कंटेंट को। और फिर फ्रीलांस की बात करें, जब प्रोजेक्ट्स आप लेट डिलीवर करते हैं तो फिर वो या तो आप उस क्लाइंट को फिर लॉस कर देंगे, कोई दूसरे कंटेंट राइटर को हायर कर लेंगे, क्योंकि जिनको उनको भी अपने डेडलाइंस वगैरह होती है वेबसाइट पे कंटेंट पब्लिश करने की, तो वो आप पे डिपेंडेंट होते हैं, तो आपको हमेशा डेडलाइंस मिस नहीं करनी कभी भी। Then keeping your rate static. जो आपकी जैसे कंटेंट राइट में जो भी आप चार्ज कर रहे हैं, चाहे फुल टाइम जॉब कर रहे हैं या फिर फ्रीलांस प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हैं, तो आपकी विद एक्सपीरियंस आपकी रेट्स भी इंक्रीज होनी चाहिए, क्योंकि आपको भी ग्रोथ देखना है, अपने करियर में ग्रोथ देखनी है। आप एज ए फ्रेशर जब ज्वाइन करेंगे तो आप उतनी सैलरी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते और उतनी कंटेंट राइटिंग फील्ड में जो प्रोजेक्ट्स है उतनी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी कंटेंट में इतनी क्वालिटी और एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन विद टू थ्री ईयर्स हो गए फॉर एग्जाम्पल आपको, तो एज ए फ्रेशर वाली जो चार्जेस हैं वो आपके नहीं रहेंगे, तो आपको थोड़ा इंक्रीज करना है और सोचना है कि कितना इंक्रीज करना है आपको अपने कंटेंट की क्वालिटी के according. Not keeping up with digital trends. Digital trends का मतलब है कि जैसे एसईओ है, एसईओ में बहुत बार बहुत सारे मेजर अपडेट्स आते रहते हैं जो गूगल वगैरह है वो अपडेट्स लॉन्च करते हैं कि क्या अपडेट्स आ गए और कंटेंट आपका कैसा होना चाहिए, तो कुछ ना कुछ नया आता रहता है, तो आपको डिजिटल ट्रेंड्स में अपडेटेड रहना है। प्लस सोशल मीडिया मार्केटिंग में कुछ ट्रेंड्स आते हैं क्योंकि एल्गोरिथम वगैरह अपडेट करते रहते हैं, ये सोशल मीडिया मार्केटिंग चैनल्स हो चाहे सर्च इंजिन हो, तो उनके साथ आपको अपडेट रहना है, प्लस अपने स्किल्स को भी साथ साथ में इंप्रूव करते रहना है। तो ये सारी कुछ मिस्टेक्स थी जो आप थ्रू आउट अपने करियर कर सकते हैं या फिर अपने कंटेंट राइटिंग में कर सकते हैं, जो आपको हमेशा अवॉइड करनी चाहिए मिस्टेक्स को, तभी आप एक अच्छे कंटेंट राइटर बन सकते हैं। Thank you.